Hello guys, welcome to technoguys education. C language में operators की सीरीज़ में आज हम आपके सामने operators लेके आए हैं friends, bitwise operators. Bitwise operators में हमारे पास है आज एक बिट ऑपरेटर में है हमारे पास and ऑपरेटर, फिर है हमारे पास or ऑपरेटर, और उसके बाद है हमारे पास ज़ॉर ऑपरेटर। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलिए सीरीज़ में हम आज देखते हैं कि and ऑपरेटर क्या होता है, or ऑपरेटर क्या होता है और ज़ॉर ऑपरेटर क्या होता है। <clears throat> देखिए फ्रेंड्स, हमारे जितने भी Bitwise operators होते हैं, Bitwise operators हमारे बिट्स पर काम करते हैं। बिट्स का मतलब ज़ीरो और वन है, इसको हम समझते हैं फ्रेंड्स। फ्रेंड्स अगर मुझे सेवन मेरे पास एक डेसिमल नंबर है, ठीक है, सेवन मेरे पास डेसिमल नंबर है, इसको अगर मुझे बिट्स में यानी कि बाइनरी में अगर कन्वर्ट करना है, बिट्स यहाँ पर मैं बाइनरी की बात कर रहा हूँ, ठीक है, बाइनरी में अगर कन्वर्ट करना है तो वन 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 ये मेरा बाइनरी कोड होता है डेसिमल सी का। ठीक है फ्रेंड्स, कैसे निकालते हैं हम लोग मैं आपको बताता हूँ। हम लोग यहाँ पर स्टार्ट करते हैं वन ट्वेंटी एट, ठीक है फ्रेंड्स, इसका हाफ हम लिखते हैं सिक्सटी फोर, इसका हाफ हम लिख देते हैं थर्टी टू, इसका हाफ हम लिख देते हैं सिक्सटीन, इसका सिक्सटीन, इसका हाफ हम लिखते हैं एट, इसका हाफ हम लिखते हैं फोर, इसका हाफ टू और इसका हाफ वन। ठीक है फ्रेंड्स, ये हम लोगों ने हमारे बिट्स लिखे हैं। अब अगर मुझे सेवन का निकालना है तो फ्रेंड्स मुझे ये जो one two three four five six seven eight eight bit अलग अलग वैल्यूज़ हैं, इनमें से किसके एडिशन से मेरे पास सेवन निकलता है, तो ऑब्वियसली बात है फ्रेंड्स फोर टू और वन को मिला के मेरे पास सेवन निकलता है। तो इसलिए मैं अगर पीछे से चलता हूँ तो मैं यहाँ पर लिख सकता हूँ कि ये मैंने लिया है वन मैंने लिया, टू मैंने लिया और वन मैंने लिया, यानी कि फोर और टू और वन मैंने लिया। जो जो मैंने लिया उसके लिए मैं वन वन लूँगा और बाकी के जितने भी बिट्स हैं इससे पहले के उन सब के लिए मैं ज़ीरो ज़ीरो लगा दूंगा। ठीक है फ्रेंड्स, ज़ीरो लगाने का कोई मतलब नहीं है, इसलिए मैंने ट्रिपल वन बता दिया है। तो Bitwise operator का मतलब ये है कि बिट्स के ऊपर हमें कैलकुलेशंस करनी है। ठीक है फ्रेंड्स, तो अगर हम बात करते हैं सबसे पहले, तो हमारे पास सबसे पहले जो बिट ऑपरेटर है, Bitwise operator, वो and ऑपरेटर है। कब काम करता है देखिए फ्रेंड्स, Bitwise operator हमारा It become one if both bit values are one. ठीक है, देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हम नीचे example लेते हैं कि मेरे पास ए एक वेरिएबल है जिसमें मैंने सेवन इनपुट करवाया है, सेम एज it is मेरे पास बी एक वेरिएबल है जिसके अंदर मैंने फाइव इनपुट करवाया है। ठीक है फ्रेंड्स, अब यहाँ पर मैंने क्या किया है कि एक सी नाम का वेरिएबल लिया और उस सी नाम के वेरिएबल में मैंने ए और बी को असाइन करवा दिया है आफ्टर एंड bitwise operator. ठीक है, यहाँ पर देखिए मैंने A and bitwise operator B मैंने लिखा है और उसको मैंने सी में डलवा दिया है। ठीक है फ्रेंड्स, तो यहाँ देखो हमने क्या किया हुआ है। यहाँ पर सबसे पहले जो मेरा सेवन था, ठीक है, सेवन जो मेरा डेसिमल नंबर था जो मेरा ए में था, ठीक है, जो मेरा ए में था उसका मैंने बाइनरी कोड बनाया वन वन वन। ठीक है फ्रेंड्स, और उसके बाद जो मेरा फाइव था जो मेरे पास बी में था उसका मैंने बाइनरी कोड बनाया वन जीरो वन। ठीक है फ्रेंड्स, अब ये क्या कह रहा है कि it becomes one if both bit values are one. ये कह रहा है कि जब ऊपर और नीचे वाली दोनों वैल्यूज अगर वन है तो ये वन बन जाता है। अदरवाइज अदरवाइज जितनी भी कंडीशंस हो, चाहे ऊपर वन हो नीचे जीरो हो, या ऊपर जीरो हो नीचे वन हो, या दोनों दोनों जगह जीरो हो, तो ये जीरो बन जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर वन वन का इसने वन बना दिया, वन जीरो का इसने जीरो बना दिया और वन वन का इसने वन बना दिया। तो ये वन जीरो वन किसका कोड होता है, वन जीरो वन कोड होता है फाइव का। तो सी की वैल्यू मेरी फाइव हो जाएगी। ठीक है फ्रेंड्स, हम इसको रन करवाते हैं। देखिए यहाँ पर सेम हमारा प्रोग्राम है। यहाँ पर हमने क्या किया है कि मेरा जो ए है, ए में सेवन, बी में मैंने फाइव इनपुट करवाया, सेम जो मैंने वहाँ प्रोग्राम बनाया था यहाँ पर भी बनाया है। अब इसका आउटपुट देखिए फाइव आ रहा है फ्रेंड्स, और वहाँ पर भी हमारा आउटपुट इसका फाइव ही आ रहा था। ठीक है, चलिए अब हम चलते हैं <clears throat> next पे, और ऑपरेटर पे। ठीक है, और ऑपरेटर क्या करता है कि it become zero if both bit values are zero. ये कह रहा है कि अगर दोनों ऊपर और नीचे वाली दोनों बिट अगर जीरो है तो ही ये जीरो होगा। अगर ऊपर नीचे वाली वन और वन है तो वन होगा, अगर ऊपर वाली जीरो नीचे वाली वन है तो भी वन होगा, अगर ऊपर वाली वन और नीचे वाली जीरो है तो भी वन होगा। बाकी हर कंडीशन, अगर ये सारी कंडीशन जीरो यानी ऊपर नीचे की दोनों जीरो तो ही जीरो होगा, अदरवाइज हर कंडीशन में ये वन ही होगा। ठीक है फ्रेंड्स, वही सेम प्रोग्राम हमारा वहां पर है। यहाँ पर हमें देखने वाली बात यह है कि देखिए ये मेरा वन है, ये मेरा वन है, तो ये इसका वन बन गया। ठीक है, ये मेरा वन है, ठीक है, और ये मेरा जीरो है तो ये क्या बन गया, वन बन गया। ये मेरा वन है, ये मेरा वन है, तो ये भी मेरा क्या बन गया, वन बन गया। ये जीरो किस किस कंडीशन में होता, जब मेरे पास ऊपर भी जीरो होता और नीचे भी जीरो होता। ठीक है फ्रेंड्स, तो मेरा आउटपुट आ गया सेवन। ठीक है, रन करवाते हैं। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर मैं एंड ऑपरेटर की जगह और ऑपरेटर लगा देता हूँ।
ठीक है फ्रेंड्स, अब रन करवाते हैं। यहाँ देखिए आउटपुट मेरा सेवन आ गया, और ये अगर हम यहाँ देखेंगे तो यहाँ भी हमारा आउटपुट क्या आ रहा है, सेवन ही आ रहा है। ठीक है फ्रेंड्स, अब हम चलते हैं फ्रेंड्स जॉर ऑपरेटर। ठीक है, जॉर ऑपरेटर, जॉर ऑपरेटर क्या करता है कि देखिए बड़ा ध्यान से सुनने वाली बात है, it become one if both bit values are opposite to each other. Opposite to each other का मतलब ये है कि अगर ऊपर वाला ज़ीरो है नीचे वाला वन है तो वन हो जाएगा, अगर ऊपर वाला वन नीचे वाला ज़ीरो है तो वन हो जाएगा। इसके अलावा अगर दोनों वन है तो ज़ीरो होगा, दोनों ज़ीरो है तो ज़ीरो होगा। ठीक है, यानी कि एक दूसरे के अपोजिट होना चाहिए। ऊपर वाला वन नीचे वाला ज़ीरो तो वन, ऊपर वाला ज़ीरो नीचे वाला वन तो वन, अदरवाइज वन वन ज़ीरो हो जाएगा, ज़ीरो ज़ीरो भी ज़ीरो हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ देखिए यहाँ पर वन वन ज़ीरो बन गया, वन ज़ीरो का इसने वन बना दिया और वन वन का इसने ज़ीरो बना दिया। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पर देखिए ये मेरा वन है, ये मेरा वन है, तो वन वन का इसने ज़ीरो बना दिया, ये मेरा वन है, ये मेरा ज़ीरो है, तो इसको इसने वन बना दिया। ठीक है, और ये इसने मेरा वन है, ये मेरा वन है, तो इसको इसने ज़ीरो बना दिया। ठीक है फ्रेंड्स, रन करवाते हैं। न्यूमेरिक की सिक्स जो आती है उसके ऊपर आपका इस और वाला सिंबल आएगा। ठीक है, इसको हमने चलाया, आउटपुट मेरा टू आया है। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पर भी हम देख सकते हैं हमारा आउटपुट टू आया है। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए अब हम चलते हैं इसी सीरीज में आगे। आगे हम चलेंगे Bitwise Complement Operator पे। ठीक है फ्रेंड्स, अब हम चलेंगे Bitwise Complement Operator पे। देखिए ये क्या होता है। Bitwise Complement Operator क्या करता है फ्रेंड्स की जैसे कि आपने जो भी बाइनरी कोड लिखा उस बाइनरी कोड को सबसे पहले रिवर्स कर देगा, यानी कि जितने भी जीरो हैं जीरो को वन कर देगा, वन को जीरो कर देगा। ठीक है, तो ये क्या करेगा कि सबसे पहले it converts one into zero and zero into one. ये क्या करेगा, वन को जीरो कर देगा, जीरो को वन कर देगा। ठीक है, वहीं पर अगर मैं बात करता हूँ इसकी, फिर उसके बाद क्या करेगा, टूज कॉम्प्लीमेंट अप्लाई करेगा। टूज कॉम्प्लीमेंट अप्लाई करने के लिए क्या करेगा कि ये फिर से वन को जीरो और जीरो को वन करेगा और उनको क्या लगा देगा, उनको जो मेरी अगर पॉजिटिव वैल्यू में पॉजिटिव वैल्यू का अगर मेरा कोई बाइनरी कोड है तो उसको तो माइनस कर देगा और नेगेटिव वैल्यू को ये प्लस कर देगा। ठीक है, नीचे एग्जाम्पल के थ्रू समझेंगे इसको। After that we need to apply two's complement and add a bit one. हम क्या करेंगे, एक बिट उसके पीछे ऐड कर देंगे। कैसे होगा देखो, मैंने एक वेरिएबल लिया इंट ए, जिसमें मैंने थर्टी फाइव इनपुट करवाया। ठीक है, और यहाँ पर मैंने क्या कर दिया कि ये ऑपरेटर जो है फ्रेंड्स, ये वाला ऑपरेटर यहाँ हम लोग ऊपर देख सकते हैं हेडिंग के अंदर, ये वाला जो ऑपरेटर है ये ऑपरेटर मेरा कॉम्प्लीमेंट ऑपरेटर को डिनोट करता है। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर ये जो बाइनरी कोड लिखा हुआ है ये बाइनरी कोड है मेरा थर्टी फाइव का। ठीक है, कैसे होगा थर्टी फाइव का, देखिए यहाँ पर देखिए मैं आ, यहाँ पर कौन कौन से वैल्यूज़ को ले सकता हूँ थर्टी फाइव बनाने के लिए, आपको अभी मैं बताता हूँ।
देखिए यहाँ मैं थर्टी टू ले सकता हूँ, सिक्सटीन नहीं लूँगा, ठीक है, एट भी नहीं लूँगा, थर्टी टू और फोर थर्टी सिक्स होते हैं ये भी नहीं लूँगा, thirty two plus two thirty four होता है और एक थर्टी फाइव होता है। तो मेरा ये जो बनेगा वो बनेगा वन, सिक्सटीन के लिए आएगा ज़ीरो, एट के लिए आएगा ज़ीरो, फोर के लिए आएगा ज़ीरो, टू के लिए आएगा वन और वन के लिए आएगा वन। यानी जो जो मैंने वैल्यूज़ मिलाकर थर्टी फाइव बनाए हैं उनके लिए वन आएगा, जो रेस्ट ऑफ वैल्यूज़ है उनके लिए ज़ीरो आ जाएगा। तो मेरा कोड हो गया one triple zero double one, same है वन फिर ट्रिपल ज़ीरो फिर डबल वन। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए क्योंकि हम लोगों ने eight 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 bit value ली है इसीलिए हम लोगों ने दो एक्स्ट्रा लगा दिया आगे की साइड। ठीक है, एट बिट हमने लिया है। ठीक है, अब इसने क्या किया कि जितने भी ज़ीरो थे ज़ीरो ज़ीरो को वन बना दिया, वन को ज़ीरो बना दिया, ऐसे करके इसने सबको रिवर्स कर दिया। ठीक है, और अब जो वैल्यू निकल के आई है वो आई टू ट्वेंटी, टू ट्वेंटी निकल के आई है। लेकिन अब हमें क्या करना है कि टूज कॉम्प्लीमेंट इसमें अप्लाई करना है। टूज कॉम्प्लीमेंट अप्लाई करने के लिए हमें क्या करना पड़े, पड़ेगा कि वापस सारी वैल्यूज को रिवर्स करना पड़ेगा। ठीक है, और रिवर्स करने के बाद हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर माइनस सिंबल लगाना पड़ेगा जो हमने लगाया है। देखिए फ्रंट पे हमने माइनस लगाया है, ठीक है, फ्रंट पे हमने माइनस लगाया। टू कॉम्प्लीमेंट के अकॉर्डिंग हमें यहाँ पर प्लस वन करना है। प्लस वन करने पर यहाँ क्या हुआ हमारा वन और वन जीरो हो गया, फिर यहाँ पर गया, फिर वन एक हमारा चला गया, यहाँ पर वन वन जीरो हो गया, फिर वन हुआ, फिर वन हमारा एक चला गया, वन जीरो वन हो गया। ठीक है, जॉर ऑपरेटर की तरह काम करेगा फ्रंट से। ठीक है, ये इसको वन हो गया और रिमेनिंग आगे एज it is हमारा हो जाएगा। तो ये जो मेरा निकल के आएगा, ये मेरा निकल के आएगा माइनस थर्टी सिक्स। यानी मैं कह सकता हूँ कि अगर मैं थर्टी फाइव का अगर मुझे कॉम्प्लीमेंट निकालना है, Bitwise कॉम्प्लीमेंट निकालना है, तो मेरा वो आउटपुट आएगा माइनस थर्टी सिक्स। ठीक है, ठीक है फ्रेंड्स, इसके लिए एक जुगाड़ और निकाला है मैंने। जुगाड़ क्या निकाला है कि आप कभी भी ट्राई करके देखना कि जब भी आप कोई भी पॉजिटिव वैल्यू डालोगे, है ना, और उसके आगे आप ये कॉम्प्लीमेंट सिंबल अगर लगा देते हो, तो अगर मैंने मान लो कि फिफ्टीन लिया किसी वेरिएबल ए के अंदर, तो उसका आउटपुट आएगा माइनस सिक्सटीन, उसका आउटपुट आएगा माइनस सिक्सटीन। अगर मैं थर्टी लेता हूँ तो उसका आउटपुट आएगा minus thirty one, minus thirty one. ठीक है फ्रेंड्स, तो इसका क्या मैंने आउटपुट निकाला कि अगर मेरा एन थर्टी है, ठीक है, then complement n will be minus thirty six. ये क्या बन जाएगा, माइनस थर्टी सिक्स बन जाएगा। It means when we use complement operator with positive value then output will be minus n plus one. ठीक है, तो क्या हो जाएगा, हमें सिर्फ क्या करना है कि जो मेरी वैल्यू है उसमें n, उसमें एक ऐड करना है और सिंबल को माइनस कर देना है। सिंपल सी बात है। ठीक है, बिल्कुल देसी जुगाड़ है। अगर आपके कॉम्पिटिशन एग्जाम में कहीं पर इस टाइप का कोई क्वेश्चन आता है तो आप इजीली निकाल सकते हो। ठीक है, और वहीं पर अगर आपको कहा जाए कि अगर कोई नेगेटिव वैल्यू आपको दिया है तो आपको क्या करना है, उसमें से माइनस वन कर देना है, और जो माइनस माइनस अगर यहाँ पर आएगा तो प्लस हो जाएगा ये वाला, ठीक है। तो मेरा आउटपुट आएगा वो आएगा माइनस थर्टी सिक्स में से वन अगर मैं निकाल देता हूँ तो मेरे पास बचेगा थर्टी फाइव, और थर्टी फाइव मेरे पास पॉजिटिव वैल्यू निकल के आ जाएगी, ठीक है फ्रेंड्स। तो <clears throat> अगर आपको फास्ट आउटपुट निकालना है तो फास्ट आउटपुट निकालने के लिए आपको ये तरीका आप अपना सकते हैं, ठीक है। इसका हम आउटपुट निकालते हैं। यहाँ पर मैं बी हटा देता हूँ, ठीक है, कॉम्प्लीमेंट आगे लगा देता हूँ, और यहाँ पर यहाँ पर मैं थर्टी फाइव ले लेता हूँ, ठीक है फ्रेंड्स, बी को मैं हटा देता हूँ, ठीक है। चलिए रन करवाते हैं। आउटपुट देखिए मेरा थर्टी सिक्स आ गया। अब यहाँ पर अगर मैं फोर्टी फाइव लूँगा तो आउटपुट मेरा आ जाएगा माइनस फोर्टी सिक्स। यहाँ पर अगर मैं सेवेंटी एट लूँगा तो आउटपुट आ जाएगा मेरा माइनस सेवेंटी नाइन, ठीक है फ्रेंड्स। और यहाँ पर अगर मैं माइनस सेवेंटी एट लूँगा तो कंट्रोल एफ नाइन करिए, मेरा आउटपुट आ जाएगा सेवेंटी सेवन, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये बिल्कुल देसी तरीका निकालने का, आप इससे निकाल सकते हो, ठीक है। अब इसी सीरीज में आगे चलते हैं। आगे हमें देखना है कि bitwise left shift operator, ठीक है friends, bitwise left shift operator. देखिए लेफ्ट शिफ्ट ऑपरेटर में क्या होता है कि जैसे मेरे पास एक वैल्यू दी हुई है ट्वेंटी थ्री, ट्वेंटी थ्री का ये जो मैंने लिखा हुआ है यहाँ से ये ये पूरा जो मैंने कोड लिखा हुआ है ये बाइनरी कोड है ट्वेंटी थ्री का, ठीक है फ्रेंड्स। ये बाइनरी कोड है ट्वेंटी थ्री का, आप निकाल सकते हैं, देख सकते हैं। जैसे हम चलते हैं वापस से हमारे यहाँ पर ट्वेंटी थ्री निकालने के लिए मुझे सिक्सटीन जाना पड़ेगा, ठीक है। और इनको पहले मैं क्रॉस कर देता हूँ, ठीक है, क्योंकि पुराने वाले हैं। सिक्सटीन लेना पड़ेगा। सिक्सटीन में अगर मैं एट ऐड करता हूँ तो मेरा ट्वेंटी फोर होगा, जबकि मुझे निकालना किसका है, मुझे निकालना ट्वेंटी थ्री का है। ट्वेंटी फोर एक्सीड कर जाएगा ट्वेंटी, ये एट में नहीं लूँगा। सिक्सटीन प्लस फोर कितना होता है, सिक्सटीन प्लस फोर ट्वेंटी होता है, plus two twenty two plus one twenty three. तो मैं यहाँ पर लूँगा वन, सिक्सटीन के लिए एट के लिए ज़ीरो, फोर के लिए वन, टू के लिए वन और वन के लिए वन, तो वन ज़ीरो ट्रिपल वन, ठीक है, one zero triple one, eight bit में वैल्यू यहाँ पर उठाऊंगा, ठीक है। एट बिट वैल्यू लेने के बाद अब मुझे यहाँ पर अगर वन शिफ्ट करना है, क्योंकि यहाँ पर मैंने वन लिखा हुआ है, ठीक है, ये देखो मैंने ए का वन लिखा है, तो मैं क्या करूँगा कि अपनी सारी वैल्यूज को एक एक बिट लेफ्ट साइड पे शिफ्ट कर दूंगा, ठीक है, एक एक बिट मैं लेफ्ट साइड पे शिफ्ट कर दूंगा। तो ये देखिए एक एक बिट मेरा लेफ्ट साइड पे शिफ्ट होता जा रहा है, ये देखिए, है ना, शिफ्ट हो रहा है। और जो लास्ट वाली बिट है उसमें मैं एक एक्स्ट्रा जीरो ऐड कर दूंगा, ठीक है, यहाँ क्या करूँगा मैं जीरो ऐड करूँगा। तो अब जो वैल्यूज मेरे पास निकल के आएगी, इसका अगर मैं बाइनरी निकालता हूँ तो वो बाइनरी निकल के आएगा मेरा फोर्टी सिक्स। ठीक है, वो बाइनरी कोड मेरा निकल के आएगा फोर्टी सिक्स। आप निकाल सकते हो उसी फॉर्मूला के थ्रू जो फॉर्मूला मैंने यहाँ पर बताया है। फोर्टी सिक्स का जो बाइनरी है वो आप देख सकते हो, thirty two, thirty two plus अगर मैं ऐड करूँगा एट तो thirty eight, thirty eight plus thirty eight plus forty six है ना अपना, ठीक है, थर्टी एट प्लस फोर हो गया मेरे पास forty two, forty two plus two forty six और ये फोर्टी सेवन। ठीक है, तो ये मुझे लेना नहीं है, फोर्टी सिक्स मेरे पास आ जाएगा। तो मैं मैंने लिया thirty two sorry thirty two, फिर मैंने लिया एट यानी वन ज़ीरो वन, फिर आ, ये फोर मैंने लिया, फिर वन, फिर वन, फिर वन, ठीक है, फिर ज़ीरो, लास्ट में ज़ीरो है। ठीक है, तो one zero one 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 zero, ठीक है, ये मेरा फोर्टी सिक्स का निकलता है। ठीक है फ्रेंड्स, ये तो हो गया हमारा आ, हम लोगों का, अगर रूल को हम फॉलो करते हुए चलते हैं। अगर देसी जुगाड़ हमें देखना है तो देसी जुगाड़ बिल्कुल सिंपल है फ्रेंड्स। आपको क्या करना है कि ए में जो भी वैल्यू है, अगर यहाँ पर वन दिया हुआ है तो इसको सिंगल टाइम टू से मल्टीप्लाई करना है। ठीक है, जैसे हमने यहाँ किया हुआ है। ठीक है, सिंगल टाइम टू से मल्टीप्लाई करना है। अगर यहाँ पर टू दिया हुआ है, देखिए लेफ्ट शिफ्ट ऑपरेटर ये वाला होता है, लेफ्ट शिफ्ट ऑपरेटर। ठीक है, ये लेफ्ट शिफ्ट ऑपरेटर होता है जो हम लोगों ने यहाँ काम में लिया हुआ है। ठीक है, यहाँ पर भी हम लगा सकते हैं, ये हमारे लेफ्ट शिफ्ट ऑपरेटर होते हैं। ठीक है, तो लेफ्ट शिफ्ट ऑपरेटर में हमेशा मल्टीप्लाई होता है। ठीक है, लेफ्ट शिफ्ट ऑपरेटर में मल्टीप्लाई बाई टू हमेशा होता है। यहाँ पर अगर मैं वन दूंगा, ठीक है, यहाँ पर अगर मैंने वन दिया है तो एक time two multiply by two होगा। अगर यहाँ दो दिया है तो मैंने two time multiply by two होगा। अगर यहाँ मैंने थ्री दिया है तो three by three time multiply by two होगा। तो आउटपुट मेरा निकल के आएगा, बिल्कुल एग्जैक्ट निकल के आएगा। वहीं पर अगर मैं ट्वेंटी थ्री की बात करता हूँ तो अगर ट्वेंटी थ्री को यहाँ पर मेरा वन दिया हुआ है तो मुझे एक बार ट्वेंटी थ्री को टू से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो मेरा आउटपुट फोर्टी सिक्स से निकल के आता है। और यहाँ पर भी देखिए फ्रेंड्स, मेरा आउटपुट फोर्टी सिक्स ही आ रहा है। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये ये वाला जो ये वाला जो मैंने बताया है ये बिल्कुल देसी जुगाड़ है, जिसके थ्रू आप निकाल सकते हैं। ठीक है, फास्ट वे है निकालने का। क्लियर है फ्रेंड्स, अब हम चलते हैं आगे वाले पे। अब हमें देखना है बिटवाइज राइट ऑपरेटर। ठीक है, bitwise right shift operator. Bitwise right shift operator में फ्रेंड्स क्या होता है कि सेम हम लोगों ने ट्वेंटी थ्री लिया, ये हमने ट्वेंटी थ्री का ये पूरा हमने बाइनरी कोड यहाँ पर लिख दिया है। ठीक है, बाइनरी कोड लिखने के बाद अब पिछली बार हम लोगों ने लेफ्ट शिफ्ट किया था, अब हमें राइट शिफ्ट करना है। ये देखिए हम राइट शिफ्ट कर रहे हैं। ठीक है, एक एक बिट राइट शिफ्ट कर रहे हैं, क्योंकि ऊपर मैंने यहाँ पर सिंगल बिट राइट शिफ्ट किया है। अगर मुझे यहाँ दो लिखता दो लिखता तो दो दो बिट राइट शिफ्ट होती। ठीक है, दो बिट राइट राइट शिफ्ट होती है और लास्ट में जो बचता है उसकी जगह हमें क्या डाल देना है, जीरो डाल देना है।
ठीक है, लास्ट में हमें जीरो डाल देना है। क्लियर है? तो ये मेरा ट्वेंटी थ्री है, ट्वेंटी थ्री का मेरा आउटपुट आ जाएगा इलेवन। ठीक है फ्रेंड्स, ट्वेंटी थ्री का मेरा आउटपुट आ जाएगा इलेवन। इलेवन क्यों आएगा देखिए मैं आपको बताता हूँ। ठीक है, ये तो आप बार कोड से देख ही सकते हैं, इलेवन का बार कोड है ये। ठीक है, यहाँ पर देखिए देसी जुगाड़ हमारा क्या है, देसी जुगाड़ ये है कि लेफ्ट शिफ्ट Bitwise operator में तो ये मल्टीप्लाई हो रहा था, लेकिन राइट शिफ्ट में डिवाइड बाई टू होगा। अगर मैं वन देता हूँ तो single time divide by two होगा, अगर मैं यहाँ पर टू देता हूँ तो ये double time two into two करके डिवाइड बाई, मतलब ए को डिवाइड ए से डिवाइड हो जाएगा। ठीक है, अगर मैं थ्री लिखता हूँ तो two into two into two, और यहाँ पर फ्रेंड्स मिस्टेक किया हुआ है, यहाँ पर हमें डिवीजन का सिंबल लगाना है। ठीक है, ये हमारा डिवीजन का सिंबल है। ठीक है, तो डिवाइड बाई ए कर रहा है। ठीक है फ्रेंड्स, तो जैसे अगर मैंने यहाँ सिक्सटी फोर लिया था, सिक्सटी फोर अगर मेरे पास सिंगल मैंने लिखा होता, सिक्सटी फोर डिवाइड बाई two कितना होता है, थर्टी टू होता है, बिल्कुल सही आउटपुट आया है मेरा। ठीक है, वहीं पर अगर मैं sixty four divide by two into four, two into two यानी फोर, अगर मैं लिखता हूँ कि चौंसठ बटा चार अगर करता हूँ तो मेरे पास आउटपुट सोलह ही आएगा। ठीक है, दो, और यहाँ पर मैं two into two into two होता है मेरा एट। ठीक है, अगर मैं sixty four divide by eight करता हूँ तो मेरा आउटपुट कितना आएगा, मेरा आउटपुट एट ही आएगा फ्रेंड्स। ठीक है, वहीं पर यहाँ पर इलेवन इसलिए आया क्योंकि फ्रेंड्स ये जो मेरी वैल्यूज़ हैं इंटीजर टाइप की वैल्यूज़ हैं। ठीक है, ये मेरी वैल्यूज़ क्या है, इंटीजर टाइप की वैल्यूज़, और इंटीजर टाइप की वैल्यूज़ में को में कभी भी पॉइंट वैल्यू आती नहीं है, इसीलिए जब मैं ट्वेंटी थ्री को इसीलिए जब मैं ट्वेंटी थ्री को डिवाइड बाई टू करता हूँ, ठीक है, तो ये कितने टाइम जाएगा, ये मेरा इलेवन टाइम जाएगा। ठीक है, इलेवन टाइम जाएगा क्योंकि पॉइंट वैल्यू आती नहीं, इसलिए आउटपुट मेरा कितना आ जाएगा, इलेवन आ जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए अब हम इन दोनों को चला के देखते हैं। यहाँ पर आ, मेरे पास मान लो कि फर्स्ट टाइम मैंने लिया था वहाँ पर ट्वेंटी थ्री, ठीक है, ये मैंने ट्वेंटी थ्री लिया और ट्वेंटी थ्री लेने के बाद ये मेरा है left shift operator by one. अब इसको अगर मैं चलाऊंगा तो मेरा जो आउटपुट है वो फोर्टी सिक्स आएगा, और अगर मैं इसको टू कर देता हूँ, ठीक है, अगर मैं टू कर देता हूँ तो देखिए कंट्रोल इसको एक मिनट रन करवाता हूँ, ठीक है, तो मेरे पास नाइन्टी टू आ जाएगा, यानी twenty three into two into two. ठीक है फ्रेंड्स, और वहीं पर अगर मैं इसको यहाँ पर राइट शिफ्ट की जगह लेफ्ट शिफ्ट अगर कर देता हूँ, सॉरी लेफ्ट शिफ्ट की तरह की जगह अगर मैं इसको राइट शिफ्ट कर देता हूँ तो अब मेरा आउटपुट देखिए क्या आएगा, मेरा आउटपुट आ गया इसका फाइव। ठीक है, क्योंकि मैंने यहाँ पर टू लिखा हुआ है। अगर मैं वही वन करूँगा, ठीक है, तो मेरा आउटपुट आ जाएगा यहाँ पर इलेवन। ठीक है फ्रेंड्स, आउटपुट आ गया मेरा इलेवन। तो ये मेरा c language के Bitwise operators है फ्रेंड्स। अगर आपको आज का लेक्चर अगर पसंद आया तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और अगर मेरे वीडियोस अच्छे लगे हैं तो आप मेरे वीडियोस को शेयर भी करिए। Thank you for watching friends.